अलो फ्रेंट्स वेलकम दी बैक दी वेलकम स्वागत है आप लोगों का एक ब्रांड न्यू दा प्लमिंग वीडियो में आज का वीडियो का टॉपिक है देख सकते हो फ्रेंट्स यहां पे लूबी का पॉंप है लूबी का पॉंप है तो इसका प्राइस करीबन 16000 के आसपास है और यह मैं आप लोगोर पानी निकाल के दिखा हूंगा बेजमेंट में लीप का खड़ा में पानी भरा हुआ है वह मैं आपलोगों पानी से निकाल के दिखा हूंगा यह music साभर्मरे का इर और कोई भी नया बिल्लिंग होता है तो उसमें पांप लगता houक description इसका दिया गया है तो यह मेरे को चाहिए भी नहीं वो मेरे को समझ में नहीं आता है तो यहां पर इसको नट को खोल लेना है उसके बाद में इसको टेफलोंट से लगाना है दोस्तों यह पंप आपको बहुत ज्यादा तब काम में लगेगा जैसे कि रिजाबा टेंक है उस लटका के नीजे छोड़ दो और पानी पूरा का पूरा बाहर फेक देगा देख सकते हैं उसके बाद में इसमें जो सेक्षन फाइब लगा देना है थोड़ा बहुत ओईली टाइप कोई चीज लेना है उसके बाद में लगा कर जैसे कि मेरे पास मोबेल अबल था तो में मो को वो हो गया कंब्लीट अभी इसमें नट लगा देना है आफ अ कि देख सकती और यहां पर चेंबर में पानी निकाल रहा हूं ईह लीट का खट्ड़ाओं का पानी है basement मैंसे पानी मैं गरांड फ्लT के उपर हिस्चे में निकाल रहा हूं ये रहा लीट का खड़ा यहSon है और ये बेज़मेने नीचे में पूरा का भरा भरा हुआ से इसमें बखोत दिनेंसे पाली बर्लेट नए faut बारिस के टेमें पानी भर गया था सता बुअ है और आ या लाने सिंग अब वणकी पाहिं यticज़ु यह लिए लोग उयल डालते हैं आप देख सकते हूं मोटर का स्पीड बहुत ज्यादा है यह पानी पूरा का पूरा खाली हो गया थोड़ा बहुत नीचे रहे जाता है उसका जो मतलब कि क्या बोलता हूं मैं अब भी बोल के समझा नहीं पारा हूं तो मैं आप लोग उठा के दिखा दे ता हूं आप थोड़ा सा पानी भरा रहेगा और नीची पूरा पानी खाली नहीं हो देख सकते ओंके청 छोड़ देना ह्यां से पानी रहे जाब्युदा जाबा टेंक में कभी भी ऐसा मोटर बगेरा तूटके रह जाए तो उसको निकालने के लिए यह पंप का इस्तेमाल करो तो बहुत ही अच्छा रहता है देख सकते हो इतना जो गैफ है उतना गैफ का पानी रह जाएगा एक खड़ा करके जहां पर मोटर लगेगा वहां पर ख सेक्षन पाई में से बहार निकलते हैं यह सेक्षन पाई भे इससे बहार निकलते हैं उमिद करता हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो पसंदा आया वीडियो पसंदा है तो यार लाईक कमेंट शेयर और सबस्क्राइब करके बेल आईकन को दबा लीजिए गया मैं आप लोगों से फिर मिलूंगा ऐसी किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई यारो